नमस्कार दोस्तों दोस्तों मैं आपका दोस्त कुलदीप सिंह। दोस्तों यह है home theatre टावर। तो इसमें कमी यह है कि इसका जो बेस का स्पीकर है वो नहीं बज रहा है और छोटे स्पीकर में आवाज़ आ रही है और बेस में नहीं आ रही है। तो आज उसी को रिपेयर करने वाले हैं। दोस्तों आप होम थिएटर का काम सीखना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। आप अपने घर पर भी इसको रिपेयर कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो बने रहिए हमारे साथ में। तो सबसे पहले दोस्तों इसको खोल लेते हैं। देखिए इसकी जो स्क्रू हैं वो खुल गए हैं। देखिए जो इसका सर्किट है वो बाहर आ गया है। तो इसमें देखते हैं इसमें कमी क्या है। तो सबसे पहले इस सर्किट को भी खोल लेते हैं, उसके बाद में इसको रिपेयर करेंगे। देखिए इसमें एक वायर भी टूटा हुआ है ग्राउंड का, लेकिन उसका बेस से कोई भी मतलब नहीं है। तो सबसे पहले इसका जो स्क्रू है उसको खोल लेते हैं। इसके सर्किट में दोस्तों दो नट बोल्ट लगे हुए हैं, तो एक खोल लिया है, दूसरे को भी इसी तरह से खोल लेते हैं। देखिए इसको भी खोल लिया है। तो दोस्तों इसमें कमी यह है कि इसकी जो देखिए जो आईसी है वो जल गई है। चलिए जूम करके दिखा देते हैं। देखिए दोस्तों ये है आईसी, इसका नंबर है दोस्तों बीस तीस। तो ये बिल्कुल ही जल गई है इस तरह से। देखिए इसमें धुआं निकल गया और इसमें एक देखिए छोटा कैपेसिटर लगा हुआ है, वो भी ऊपर से उचक गया है। देखिए दोस्तों छोटा कैपेसिटर लगा हुआ है, वो भी इस तरह से देखिए ऊपर से फूल गया है। तो दोस्तों दोनों आइटम बदल लेते हैं, उसके बाद में फिर से चेक करके दिखाएंगे। दोस्तों काइया और ब्रश की मदद से इस आईसी को इस तरह से निकाल लेते हैं नंबर बाय नंबर, और हर पिन इसकी साफ कर लेना है जिससे कि इसमें सोल्डर बनाना रहे और ये बिल्कुल साफ हो जाए। अगर इसमें सोल्डर बना रहेगा तो ये इसकी जो प्रिंट है वो उखड़ जाएगी, इसलिए इसको बिल्कुल साफ कर लेना है। उसके बाद ही आईसी को बाहर निकाल लेना है। दोस्तों आईसी को बाहर निकाल लिया है। देखिए इसके नंबर जल गए हैं, तो इसका बीस तीस ही नंबर है। तो चलिए इसमें दूसरी आईसी लगा लेते हैं। दोस्तों इसमें ये आईसी लगाएंगे, इसमें देखिए लिखा भी है टीडीए बीस तीस। तो इस आईसी को दोस्तों उसमें फिट कर देते हैं। इस तरीके से देखिए दोस्तों इसको फिट कर देते हैं। उसके बाद में जो उसका स्क्रू है उसको भी इस तरह से कस लेते हैं। देखिए इसको कस लिया है। चलिए अब इसको सोल्ड कर लेते हैं। इस तरह से देखिए दोस्तों सारी पिनों को सोल्ड कर लिया है बारी बारी से। पांच पिनें हैं, पांचों पिनों को इस तरह से सोल्ड कर लिया। उसके बाद में इस तरह से साफ जरूर कर लेना है, क्योंकि इसकी कोई भी प्रिंट है वो जुड़ी नहीं रहनी चाहिए, कोई भी सोल्डर है वो किसी दूसरी पिन में नहीं लगा हुआ रहना चाहिए, नहीं तो इसकी आईसी दोबारा ख़राब हो जाएगी। तो दोस्तों home theatre को बिजली से कनेक्ट कर देते हैं। स्पीकर है वो सरसराने लगा है, बेस में आवाज़ आ गई है। चलिए अब इसमें मेमोरी लगाकर इसको चेक करके दिखाते हैं। देखिए दोस्तों ये बजने लगा है, बिल्कुल ठीक हो गया। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने घर पर भी इसको रिपेयर कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करना। धन्यवाद दोस्तों।